मुंगेर में इस तिल्च लाती धूप और लू के चलते बजारों में पसरा सनाटा, दुकांदार कर रहे गरां का इंतिजार, लेकिन इस भीशन गर्मी और लू के कड़ा नहीं निकल रहे लोग, दरसल मुंगेर में इस भयंकर गर्मी और चल रहे लू से लोगों अभी रात म प्लेचर के साथ भयानक लूच चलने के काई जिले के मुख्य बजार सिदान ने इलाकों के बजारों में और सरकों पे सनाटा पड़ा है लोग भयंकर गरमी की काई जब तक कोई मातपून कार नहीं होता है तब तक लोग अपने अपने घरों से बाहर निकलने से परेज करते दिख रहे हैं बाजारों में दुकांदार चाये वह बड़े वेवसाई हो या छोटे फूटकर विकरता सभी चिल्चलादी धूप और गरमी में भी दुकान खोल गरागों के आने का इंतिजार करते दिख रहे हैं दुकांदारों और फूटकर वेवसाईयों ने बता कि सु अपने अपने दुकान खोल कर लोगों की परदिक्षा करते रहते हैं ताकि कुछ ग्रहां का आये और कुछ समान बिके तो उसकी कुछ कमाई हो सके जिससे उनका रोजी रोटी चल सके इसी को लेकर दुकान खोल के बैटे रहते हैं दुकान बहुत ज्यादा धूप रहता है कुछ अब नेजर लिध ci नियाजर देता है जब अभी धूप में घरमें रहते हैं बयाघ है अभी जाड़ मर्याल तो चीज का अभी कमाई दमाई है लेख यह वहार में बहुत चानि सब निकलते हैं अब पहार तक को आदमी जन नहीं देता है मर्कीड में दोग तो बहुत है कम से कम नहीं तो 40 डिग्री अभी तो बहुत है है स्वेसे भी दो वर तिन वर नहा लिए है बहुत गड़मी है यहां सब पड़े सान बिने गड़मी से अगर हम एक बैपारी के दिश्टी कौन से देखें तो यह बहुत ही बुरा वक्त चल रहा है क्योंकि कस्टमर घर से निकल नहीं और निकले भी क्यों इतने दूप में सरकार से लेके डॉक्टर्स तक मना ना निकले तो इतनी आवशकता जिसको नहीं है वो घर से नहीं निकल रहे हैं और हम लोग बारिस आजाता था लेकिन इस बार पता ने इश्वर का कौन सा हम लोगों ने गलती किया है कि बिल्कुल एक बार भी बारिस नहीं आई आज पास के जिला में भागलपुर सुल्तांगंस तक बारिस आया है लेकिन मुंगेर नहीं पहुंचा संजे कुमार भबलु मुंगेर बंच गर्मी का हाल थर बहुत बेहाल है और हम लोग सुबह से बैठे रहते हैं साम तक में कोई कस्टमर से मुलाकाते ही नहीं हो पाती है और कोई आदमी निकलता नहीं है बहुत लगबग 43 42 के लगबग का पान चलना यहां पर बारिस नहीं हो हम तक बजार में कोई आदमी नहीं आता है एक खाली मार्केट रहता हम लोग मजबूर हैं जो बठे रहते हैं हमारा नाम हुआ सुकला जी सब लोग जानते हैं को सुकला जी करके